शुतुरमुर्ग पर बंदर की सवारी। एक बार की बात है, एक बहुत बड़ा जंगल हुआ करता था। उस जंगल में हर तरह के जानवर रहते थे। एक दिन सभी जानवरों में चर्चा होने लगी कि जंगल में सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर कौन है। तब खरगोश कहता है, अरे अगर मैं दिखने में छोटा हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि मैं तेज नहीं दौड़ सकता। मुझे लगता है मैं इस जंगल का सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर हूँ। तभी वहाँ पर हिरन हंसता हुआ आता है और कहता है, इसमें छोटे बड़े की क्या बात है, पर तुम मुझसे तेज तो नहीं हो, ये बात तो पक्की है। सोनू हिरन जब ये कह रहा होता है तभी वहाँ पर कालू चीता आ जाता है और कहता है,
मेरे सामने तुम दोनों कुछ भी नहीं हो। मेरे यहाँ पर होते हुए तुम दोनों ये कह भी कैसे सकते हो कि तुम जंगल के सबसे तेज दौड़ने वाले जानवर हो।
ऐसे ही करके उन तीनों के बीच झगड़ा शुरू हो जाता है। वहीं पर दो दोस्त थे, जिनमें था बबलू बंदर और दूसरा था वीरू शुतुरमुर्ग। सबकी बातें सुनकर बबलू बंदर को रहा नहीं गया और वो एकदम से बोल पड़ा,
अरे सबसे तेज तो मेरा दोस्त भागता है।
अब सब जानवर उन दोनों की तरफ देख रहे थे। वीरू शुतुरमुर्ग बहुत ही शर्माता था और उसे खुद में इतना कॉन्फिडेंस नहीं था। वो कभी किसी से बात नहीं करता था। उसका सिर्फ बबलू बंदर ही दोस्त था। जंगल के जानवर कभी-कभार उसका इस बात पर मजाक भी उड़ाया करते थे। तब बबलू बंदर की बात सुनकर जंगल के जानवर एकदम से हंस पड़े।
ये बीरू शुतुरमुर्ग सबसे तेज दौड़ता है, इससे पहले हमसे ठीक से बात करने को कहो, फिर इसे हम दौड़ाएंगे।
बबलू बंदर को गुस्सा आता है और वो कहता है,
वो किसी से बात नहीं करता, इसका मतलब ये नहीं कि वो तेज नहीं दौड़ सकता। वो तुम सबसे तेज दौड़ता है और ये मैं दावे के साथ कहता हूँ।
वीरू शुतुरमुर्ग तब बहुत ही परेशान होता है और बबलू को कहता है,
बबलू तुम ये क्या कर रहे हो? मैंने थोड़ी ना कहा कि मैं इन सबसे तेज दौड़ सकता हूँ, तुम चुप रहो।
वीरू शुतुरमुर्ग की ये बात सुनकर जंगल के सभी जानवर हंसने लगते हैं। कालू चीता कहता है,
देखो, ये तो खुद ही कह रहा है कि ये तेज नहीं दौड़ सकता। बबलू, तुम अब तो चुप ही रहो।
लेकिन फिर बबलू बंदर कहता है,
नहीं, मुझे मालूम है मेरा दोस्त सबसे तेज दौड़ता है। अगर तुम सबको भी ये देखना है तो क्यों ना तुम चारों की रेस कराएं, फिर देखते हैं कि कौन जीतता है।
सभी जानवर बबलू बंदर की इस बात को मान जाते हैं। दो दिन बाद जंगल में रेस होने वाली थी। बबलू बंदर और शुतुरमुर्ग घर आ जाते हैं। बबलू, ये तुमने क्या किया? मैं उन सबके सामने नहीं दौड़ सकता। मैंने थोड़ी ना कहा था कि मुझे रेस करनी है। अब मैं बाकियों को कैसे मुंह दिखाऊंगा?
तुम चिंता मत करो, मुझे तुम पर पूरा विश्वास है कि तुम सबसे तेज दौड़ोगे और तुम ही ये रेस जीतोगे।
नहीं, मैं ये रेस नहीं जीत पाऊंगा।
तुम खुद पर विश्वास करो। अगर तुम्हें खुद पर विश्वास नहीं है तो तुम मुझ पर विश्वास करो। तुम्हारा मुझ पर तो विश्वास है ना?
हाँ।
तो ठीक है, तुम सिर्फ दौड़ने का काम करो और बाकी सब मुझ पर छोड़ दो।
ऐसा कहकर दोनों सो जाते हैं। रेस का दिन उजड़ता है। सभी जानवर बड़े से मैदान पर आ जाते हैं। छोटू खरगोश, सोनू हिरन, कालू चीता और वीरू शुतुरमुर्ग लाइन पर खड़े हो जाते हैं। तभी बबलू बंदर कहता है,
मेरे हर बात पर शर्माने वाले दोस्त को मेरी आज जरूरत है, इसलिए मैं आज इस पर सवार होकर ये रेस में भाग लेना चाहता हूँ।
सभी जानवर हंसते हुए बबलू को इजाजत दे देते हैं। बबलू बंदर वीरू के पीठ पर बैठ जाता है।
ठीक है, अब तो मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है। खुद पर कॉन्फिडेंस रखो और खूब तेज दौड़ो।
वीरू शुतुरमुर्ग सोचता है, अगर बबलू को मुझ पर इतना भरोसा है तो मुझे भी खुद पर भरोसा रखना होगा और आज मैं बबलू के लिए ये रेस जीत कर ही दिखाऊंगा। रेस शुरू हो जाती है। वो चारों बहुत तेजी से आगे बढ़ते हैं, पर आखिरकार वीरू शुतुरमुर्ग और बबलू की जीत होती है। बबलू बंदर बहुत खुश हो जाता है। वो वीरू को अपने गले से लगाता है और कहता है,
देखो, मैंने कहा था ना, तुम खुद पर विश्वास रखो और जीत तुम्हारी ही होगी।
तुम्हारा मुझ पर जो विश्वास है उसकी वजह से मैं आज ये रेस जीत पाया। तुम्हारा शुक्रिया। सभी जानवर तभी वीरू शुतुरमुर्ग को बधाई देते हैं और वही जंगल का सबसे तेज दौड़ने वाला जानवर है ये घोषित करते हैं। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें हमेशा खुद पर विश्वास रखना चाहिए और खुद पर कॉन्फिडेंस होना चाहिए, फिर बाकी सभी चीजें आसान हो जाएंगी।